महिलाओं तथा बच्चों से जुड़ी हर समस्या के समाधान के लिए सब्सक्राइब करें Helping Guide Tv को तथा बेल आइकन को दबाएँ ताकि मेरे बनाए हुए लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच पाएँ। Hello friends, welcome to you Helping Guide TV. Friends, आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसी बातों को बताएँगे जो डॉक्टर सिजेरियन यानी ऑपरेशन करने से पहले करते हैं। अक्सर कई महिलाओं के मन में जिनकी पहली बार डिलीवरी होनी है या पहली बार ऑपरेशन होना है, यह सवाल उठता है कि कैसे ऑपरेशन होगा और क्या-क्या होता होगा, और उन्हें काफ़ी डर भी लगता है। तो मैं आपको बता दूँ कि ऑपरेशन में डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बड़े आराम से आपको पता भी नहीं चलेगा और आपका ऑपरेशन हो जाएगा। तो चलिए जान लेते हैं कुछ बातों को। सबसे पहले डॉक्टर आपको रूम लेने के बाद एडमिट करेंगे और आपको ड्रिप लगाएँगे और आपको चार पाँच घंटों तक कुछ भी खाने और पीने को मना करेंगे, यहाँ तक कि पानी भी नहीं पीने देंगे। जब आपको ड्रिप यानी बोतल पूरी लग जाएगी तब डॉक्टर आपको ऑपरेशन थिएटर यानी ओटी में ले जाएँगे और वहाँ आपको लिटा देंगे और आपका बीपी चेक करेंगे। पहले तो सिजेरियन में डॉक्टर बार-बार बीपी चेक करके देखते थे, लेकिन अब ऑटोमेटिक लगातार मशीन चेक करती रहती है और डॉक्टर की बीपी पर नज़र बनी रहती है। फिर जो इंजेक्शन लगाने वाले डॉक्टर आते हैं वो आपको नीचे की ओर यानी रीढ़ की हड्डी के निचले हिस्से पर एक इंजेक्शन लगाते हैं, लेकिन इस इंजेक्शन से दर्द नहीं होता है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, केवल नॉर्मल सुई जैसा चुभता है। लेकिन यदि इस दौरान आप हिलती हैं तो दोबारा इंजेक्शन लगाया जाता है, इसलिए आप इसमें हिलने की ज़्यादा कोशिश ना करें, ना ही डरें। जैसे ही यह इंजेक्शन लगता है वैसे ही तुरंत आपके कमर के नीचे का भाग सुन्न हो जाता है और आपको ऐसा महसूस होगा कि जैसे नीचे आपका शरीर है ही नहीं, केवल ऊपर का शरीर ही महसूस होगा। फिर शरीर सुन्न होने के बाद डॉक्टर आपकी आंखों में पट्टी बांध देंगे या आपके चेहरे को पूरी तरह से ढक देंगे और फिर लिटाकर नीचे की ओर ऑपरेशन करते शुरू कर देते हैं और शिशु को बाहर निकालते हैं। वो आपके पेट को पूरी तरह काट पीट कर सिलते हैं, लेकिन आपको रत्ती भर भी दर्द नहीं होगा, केवल ऐसा महसूस होगा जैसे हल्का हल्का कुछ पेट पर हो रहा हो। इस दौरान आप सब कुछ महसूस कर सकेंगी और डॉक्टर की सारी बात भी सुनेंगी और अपने शिशु के रोने की आवाज़ भी सुन पाएंगी। और जब आपका पूरा पेट सिल दिया जाएगा यानी टाँके लग जाएंगे तब आपको पट्टी हटाकर स्ट्रेचर के माध्यम से आपके रूम में शिफ्ट कर दिया जाएगा।
पहले ऐसा इंजेक्शन लगता था कि शिशु जन्म के बाद से ही नशा या बेहोशी आ जाती थी और पेशेंट बेहोशी की हालत में कम से कम 24 घंटे तक बना रहता था, लेकिन अब इंजेक्शन के लगने से बेहोशी नहीं रहती है और आपको बाद में भी पूरा होश बना रहता है। आपको ऑपरेशन के बाद बहुत तेज़ी से प्यास लगेगी और मुँह भी सूखेगा, लेकिन डॉक्टर ऑपरेशन होने के बाद भी 8 से 10 घंटों तक या कई डॉक्टर थोड़ा और समय भी ज़्यादा कहते हैं, आपको पानी या अन्य चीज़ें देने से बिल्कुल भी मना करेंगे। टिप्स: किसी भी गर्भवती महिला को ऑपरेशन से डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ऑपरेशन में बिल्कुल भी दर्द का एहसास नहीं होता है। इसलिए यदि आप बेवजह डरेंगी तो आपका ऑपरेशन के दौरान बीपी बढ़ सकता है, जो आपके और आपके बच्चे के लिए सही नहीं है और ऑपरेशन में ज़्यादा समय भी लग जाता है। इसलिए खुशी से बिना डरे हुए ऑपरेशन के लिए जाएं कि अब आपके पास एक नन्हा सा प्यारा सा मेहमान आने वाला है। हाँ, लेकिन एक बात मैं और बता दूं कि ऑपरेशन के समय बिल्कुल भी तकलीफ़ नहीं होती है। थोड़ी तकलीफ़ ऑपरेशन के बाद जब टाँके लग जाते हैं और डॉक्टर उठने चलने के लिए बोलते हैं, उस दौरान टाँकों में होने वाले खिंचाव की वजह से होता है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, या गूगल में सर्च कर सकते हैं W W dot helping guide T V dot com. तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आज का यह वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, एक लाइक तो बनता है और प्रेगनेंसी तथा बच्चों से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। Thank you.